कर्व hart किर देखेंब करुमेसटनल आइसोमेरिजम किर गार्च शे स़ीन हैं पर कार्बन कार्बन की बीच सिंगल निबोंड होता है वहाँ पर ये conformational isomerism होता है तो पहली बात आप अपने दिमाग में fit कर लीजे कि हम isomerism पढ़ रहे हैं और isomerism की definition आपके mind में clear होनी चाहिए same molecular formula but different structures different physical and chemical properties तो conformational isomerism की हम बात करेंगे तो इसको हमको alkane वाले chapter में ही पढ़ना है alkane में cyclo alkane में तो ये इसके लिए primary condition हो गई कि carbon कार्बन के बीच में single bond होना चाहिए ये भी एक तरह का isomerism है it means एक same molecular formula रहेंगे लेकिन different different structures बनेंगे तो आईए देखते हैं different space arrangement of atoms in a molecule तो conformational isomerism होता है कि जो molecule है उसमें जो atoms है उनके different arrangement है clear तो for example मैं एक molecule हूँ ये मेरा carbon है और ये hydrogen है तो एक बार ऐसा arrangement है एक बार ऐसा arrangement है एक बार ऐसा arrangement है तो ये जो space में जो arrangement में जो difference है उसके कारणी ये conformational isomerism हो रहा है फिर आप समझेए एक आपको कोई alkane दिया है carbon के उपर hydrogen लग रहा है दूसरे carbon पर भी hydrogen है तो carbon carbon single bond है clear तो आप क्या देख रहें around carbon carbon single bond free rotate ये carbon है ये carbon है ये बीच में bond है और ये मान लीजिए ये उस पर three hydrogen है तो आप क्या देख रहें free rotation allowed होने से अलग-अलग-अलग different positions वहाँ पर हो रही है तो पहला point different space arrangement of atoms in a molecule और ये क्यों हो रहा है this is due to free rotation around carbon carbon single bond में ने कहा ना single bond है ये दो carbon है free rotation हो रहा है तो आप देख रहें ना एक बार photo ये से आया अब जैसे आप photo अलग-अलग-अलग गुमाते जाएंगे वैसे वैसे हर degree हर minute हर second पर अलग-अलग structures आपको मिलेंगे चलिए let us start with one structure इधेन की बात करते है CS3, CS3 दो carbon हैं जो primary condition थी के single bond between two carbons carbon-carbon के बीच में single bond होना चाहिए ये front carbon है किसी को भी माल लीजिए ठीक है और ये आपका rear पीछे वाला carbon है ठीक है समझ में आ रहा है सब लोगों को समझ में आ रहा है आपको CS3, CS3 तो ये आपका front carbon है और ये आपका rear carbon है इसको carbon number one दिया है इसको मैंने carbon number two दिया है अब देखिए इसको जो रिप्रेजेंट करने का अलग अलग formula होते हैं जैसे आप जानते हैं न molecular formula होता है electronic formula होता है Lewis formula होता है वेसे ही formula है यहाँ पर newman projection formula ये जो newman projection formula है उससे हम इस confirmation isomerism को बताएंगे तो newman projection formula में ये जो आपको black वाला नजर आ रहा है ये तो आपका rear carbon है और ये जो blue वाला नजर आ रहा है ये आपका front carbon है तो blue पर भी तीन hydrogen है 1 hydrogen, 2 hydrogen and 3 hydrogen दिख रहा है और बेक वाले पर H3 है तो ये तीनों आपको नजर आ रहे हैं clear अब आप angle देखिए ये जो front वाला hydrogen है और ये जो बेक वाला hydrogen है किसके पीशे अभी ये जो है वो rear वाला hydrogen आ गया है यहां angle हो गया 0 degree तो हमने पहला question यहां पर लिखा है कि two first and last extreme confirmation form ये तो दो बनेंगे उसमें से जब इनके बीच में 60 degree या maximum distance होगी तो इसको हम बोलेंगे staggered conformer लेकिन जब बिलकुल एक के पीशे एक है जब die ideal angle यह मतलब इन दोनों के बीच का angle 0 degree है मतलब आप देखिए मेरे को इस अंगली के पीशे में इसको लगा दिया आपको नजर नहीं आ रहा है तो इस form को बोलेंगे eclipse धक लेना, overlay कर लेना तो ये eclipse तो form होगा तो दो तरह के conformance है number one is staggered number two is eclipse इसको मैं S से बताऊंगा और eclipse को मैं E से बताऊंगा तो आपके दिमाग में ये दो बाते बिलकुल clearly रहनी चाहिए clear ये बात आपका बिलकुल clear concept होना चाहिए now अब देखिए यह मैंने double है ये लगाया इसका मतलब है कि staggered form eclipse में change हो सकता और eclipse form staggered में change हो सकता है अब 0 से 60 ये 360 डिगरी पुरा rotation करेगा तो इन दो के अलावा जो भी कोई structure बनेंगे इनके बीच में 60 डिगरी और ये 0 डिगरी के बीच में उनको हम बोलेंगे क्योंशे या फिर इसको कई बार इसको एक conformer भी बोलते है S-K-E-W clear S-K-E-W तो इनके बीच के जितने भी बनेंगे जैसे ये तो आपका overlap कर लिया eclipse अब maximum distance पे हो गया staggered लेकिन इसके बीच में जब हम गुमाएंगे तो 59 डिगरी 30 मिनिट्स या 58, 57, 56 जो भी कुछ बनेंगे उनको इसके बीच के जो इस ट्रेक्चर होंगे उनको हम गुशे या फिर हम इसको conformer बोलेंगे तो एक बात clear हो गई के आपका conformation isomerism के लिए primary condition is elken, cyclo-elken carbon-carbon के बीच में single bond, ये primary condition number two, जब इसको rotate करेंगे तो आगे वाले carbon का, पीछे वाले carbon का hydrogen का overlap कर लेगा तो उसको eclipse बोलेंगे और जब maximum distance होगा तो staggered तो हमने लिख दिया two first and last extreme conformations जो है, वो staggered और eclipse है clear, between these two, infinite number of conformations can form, क्योंकि जब आप गुमाएंगे तो इनके बीच में infinite number में बनेंगे conformers तो कभी आपसे पुछेंगे के staggered और eclipse के बीच में कितने बनेंगे तो infinite number में आपके conformer आपके isomer बनेंगे, ठीके चलो अब example को देखते हैं staggered में मैंने क्या बताया maximum distance पे है तो यहाँ पर di-hydral angle कितना हो गया, 60 degree लेकिन यहाँ पर di-hydral angle कितना है, 0 degree, clear number two, bone distance definitely यहाँ distance ज़्यादा है जैसे इथेन के case में h1 और h2 के बीच में यह h1 है और h2 है तो इनके बीच का distance 2.55 है लेकिन eclipse में 2.29 है तो एक कम हो गया because they are near, यह एक दूसरे के पास पास है bone distance far away to close repulsion definitely जब एक दूसरे से ज़्यादा distance पे तो repulsion क्या हो गया list यहाँ पर बहुत pass में इसलिए repulsion क्या हो गया maximum और आप तो जानते हैं chemistry का rule है, जब repulsion ज़्यादा होगा तो stability क्या होगी list होगी और जब repulsion कम होगा तो stability ज़्यादा होगी most stable तो एक और चीज आपको आनी चाहिए कि staggered form में angle ज़्यादा होता है eclipse में कम होता है staggered में जो है वो pass pass नहीं होके दूर दूर होते है bond distance ज़्यादा होती है eclipse में bond distance कम होती है staggered में क्योंकि दूर दूर है इसलिए repulsion कम है eclipse में बहुत pass है, die hydral angle zero है, इसलिए आपको यहाँ पर बताना है क्या होगा, बोलिए यहाँ पर zero होगा, यह यहाँ पर maximum होगा repulsion तो जहाँ repulsion minimum है staggered में, वहाँ पर stability ज़्यादा है, लेकिन eclipse के अंदर distance कम है repulsion maximum है इसलिए stability इसकी list है एक और important बात, staggered को eclipse में क्या change कर सकते हैं yes, लेकिन क्या eclipse को staggered में change कर सकते हैं, yes, लेकिन इनको एक barrier, barrier समझते ना, आप गाड़ी में जा रहे हैं रस्ते में barrier बनावात, आपको घेर change करना पड़ेगा, तब आप उस barrier को प्रार कर सकते हैं, आप समझने हैं मेरी बात को, आपको एक काम से दूसरे काम करना है, आपको मान लीजिए, तो आपको कुछ energy लगानी पड़ेगी, उसको barrier बोलते हैं clear, तो rotational barrier जो है, यहाँ पर, वो 12 kilo zool per mole है, अगर इतनी energy आप दोगे तो staggered form eclipse में या eclipse form staggered में change हो सकता है, तो यह barrier का मतलब है, कि वो, वो energy, जो required है, एक form को दूसरे form में change करने के लिए, तो ethane के case में यह 12 kilo zool per mole है लेकिन, आगे हम problem को देखेंगे, जैसे जैसे molecular mass alkane के बढ़ते जाएंगे, यह energy barrier भी बढ़ता जाएगा, जैसे ethane के लिए 12 kilo zool है, तो definitely propane के लिए और जादा होगा, butane के लिए और जादा होगा, penane के लिए और जादा होगा, clear now, अब आप आगे देखिए यह मैंने propane का यहाँ पर बनाया है, तो जैसे ethane था वैसे ही propane है, यह आपका front वाला है, यह आपका back वाला है, यह maximum distance है, 60 degree, तो इसको staggered बोलेंगे, यह आपका 1 के पीछे A के die idle angle 0 है, तो इसको eclipse बोलेंगे, ठीक है, अब कुछ चीजे आपको यहाँ पर knit IITG के और board के questions आने चाहिए तो पहला question तो यहाँ हमारा बन गया और हमेशा ध्यान रखिए, torsional strain, एक नई term हमारी है, what is the meaning of torsional strain, repulsion filled by close bonding electron, यह जो electron है, यहाँ hydrogen और carbon के बीच, hydrogen और carbon के बीच में, इन electrons के बीच जो repulsion होगा उसको बोलेंगे, torsional strain, और molecular mass बढ़ने पर यह बढ़ता चाहेगा तो due to rotational barrier, rotation around carbon, carbon is neither completely fear nor frozen, देखिए energy barrier के कारण यह free rotation, जैसा आम बोल रहे देवे से होता नहीं है थोड़ा सा restricted होता है जब इतनी energy मिलती है, तो वो rotate होते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं हो सकते हैं, frozen का मतलब होता है, नहीं हो सकते हैं, fix हो गया frozen neither restricted nor frozen, बस energy barrier को आप अगर cross करते हैं, तो eclipse को staggered, staggered को eclipse में change कर सकते हैं, clear, अब कुछ knit G के questions देखते हैं पहला question तो हमने यहीं collect कर लिया था, क्या यह एक दुसरे में change हो सकते हैं, yes क्या change करना पढ़ेगा, केवल चाहिए आपको energy barrier तो conformers can change, yes केवल क्या cross करना है energy barrier, और molecular mass बढ़ेगा तो energy barrier बढ़ेगा, conformers can not be separated, यह दूसरा question लेकिन आप एक mixture में से staggered eclipse को निकाल निकाल के अलग अलग नहीं कर सकते हैं, क्या reason है, क्योंकि उनके बीच energy के बहुत कम है, एक और question, four restricted transition energy barrier की range है 0.6 से 16 किलो के लोरी के बीच अगर energy barrier है तो तो आपका वो staggered से eclipse और eclipse से staggered में कर सकते हैं, लेकिन अगर यह 16 किलो के लोरी पर मोल से ज़दा हो गया तो फिर frozen हो जाएगा, उसके बाद आप eclipse को staggered में, तो वो molecule जिसमें energy barrier eclipse और staggered के बीच में 16 किलो के लोरी पर मोल से ज़दा है, वहाँ पर पूरी तरह से rotation stop हो जाएगा लेकिन 16 से कम है, 0.6 से ज़दा है, तो वहाँ rotation energy देने पर possible है एक और question, molecular mass increases, rotational barrier increases, torsional strain increases, जैसे जैसे methane में कम होगा, ethane में ज़दा होगा, propane में ज़दा होगा, butane में ज़दा होगा, pentane में और भी जदा होगा, hexane में और भी जदा होगा, तो यह पूरा एक हमने इसका कुछ कुछन्स हम और करेंगे अपने अगले वीडियो के अंदर, लेकिन यह पूरा के पूरा आपका confirmation isomerism का एक यह बेसि पूरा point है, clear? तो I think आपको यह समझ में आया होगा, अगर आपको यह अच्छा लगाओ वीडियो तो you can share with your friends, और हम नेक्स वीडियो में इस confirmation isomerism को इस first video है, second में इसको और continue करेंगे, और कुछ NIT, IIT जी और बोड के कुछ और अच्छे questions को करने की हम कोशिश करेंगे, अगर आपने आपको अच्छा लगाओ, आपने इसको लाइक कियाओ, तो अपने friends के साथ में इसको share करेंगे, और इस channel को आप subscribe कर लेंगे, तो साल भर आपको इस तरह के chemistry के video आपको मिलते रहेंगे, जिससे आप अपनी chemistry को उसको एक edge दे पाएंगे, उसको एक sharp कर अच्छी तरह से आप पड़ पाएंगे, thank you so much, all the best, have a great time.